स्वागत है गाइस आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आप देख रहे हैं सादा ट्रेडिंग, मेरा नाम है हर्ष। तो गाइस आज मैं आप सभी के लिए Trade Copier सिस्टम लाया हूं, जिसकी मदद से आप एक अकाउंट से कितने भी अकाउंट को कॉपी कर सकते हैं। आपने मार्केट में देखा होगा कि कई सारे ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि अकाउंट तो कॉपी करते हैं, लेकिन वो सिर्फ कुछ लिमिट लिमिटेड अकाउंट को कॉपी करते हैं। लेकिन हमारे पास जो सॉफ्टवेयर है इसकी मदद से आप M T four to M T four और M T four to M T five और M T five to M T four और M T five to M T five account को कॉपी कर सकते हैं, वो भी ज़ीरो लेटेंसी के साथ। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास कोई ऐसा रोबोट है जिसका सिर्फ आपके पास एक लाइसेंस है, या तो फिर आपके पास कोई ऐसी स्ट्रेटजी है जिसको आप सेल नहीं करना चाहते, लेकिन आप अकाउंट कॉपी करके दूसरों का उससे थोड़ा कमीशन कमाना चाहते हैं, तो ये सॉफ्टवेयर आप सभी के बहुत काम आने वाला है। इसमें आप सभी को ज़ीरो लेटेंसी देखने को मिलता है और साथ ही में अगर मैं एग्जीक्यूशन की बात करूं, जैसे ही वहां बाई करता है सेम टू सेम तुरंत वहां पर एग्जीक्यूट होता है ट्रेड, और जैसे ही यहां पर ट्रेड क्लोज होगा वैसे ही दूसरे वाले अकाउंट में ऑटोमेटिक ट्रेड क्लोज हो जाएगा। अगर आप जितना यहाँ टेक टेक प्रॉफिट रखेंगे सेम टू सेम वहाँ भी टेक प्रॉफिट ऑटोमेटिक रख जाएगा। तो अब हम चलते हैं कि इसे कैसे यूज़ करना है और कैसे सेट करना है अपने एम टी फोर पे। तो मैं आप सभी को M T four to M T five account copy करके दिखाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं अभी जो कि आ, मतलब M T four to M T five M T four to M T four बेच रहे हैं या उनके पास सॉफ्टवेयर है। लेकिन हमारा कैसा सॉफ्टवेयर है, आप M T four to M T five भी कॉपी कर सकते हैं, M T five to M T four भी कॉपी कर सकते हैं, या M T four to M T four भी कॉपी कर सकते हैं, या M T five to M T five भी कॉपी कर सकते हैं अकाउंट को। तो सबसे पहले मैं यहाँ रोबो फोरेक्स का हमारे पास एम टी फाइव है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। फिर उसके बाद मैं एम टी फोर यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास एक्सनेस का एम टी फोर है, मेटा ट्रेडर फोर, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो मैं आप सभी को M T four to M T five trade copy करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि और भी यूट्यूब में ऐसे वीडियो हैं जो कि M T four to M T five four copy करते हैं। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये हमारे पास एक्सनेस का अकाउंट है जो कि नाइन नाइन सेवन इसमें इक्विटी है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर ये अकाउंट दिखा देता हूँ एम टी फाइव का। <clears throat> इसमें भी आप इक्विटी देख सकते हैं, डिफरेंट है। तो अब यहाँ पर मैं सिंपली अपने पहले तो फाइल ओपन डाटा फोल्डर, तो पहले हम M T four to M T five को कॉपी करवाएंगे। मतलब एम टी फोर पे अगर ट्रेड लगेगा तो ऑटोमेटिक एम टी फाइव पे ट्रेड लग जाएगा। तो मैं इसको छोटा कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर सेम टू सेम ये दो ओपन कर लिया है। अब मेरे पास डेस्कटॉप में यहाँ पर देख सकते हैं Trade Copier रिसीवर और ट्रेड कॉपियर सेंडर। तो ये आपको M T five, M T four दोनों वर्जन मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो एम टी फाइव वाला है मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। इसे मैं एम क्यू एल फाइव में एक्सपर्ट वाले ऑप्शन में जाना है और आपको यहाँ सिंपली पेस्ट कर देना है। तो एक्सपर्ट वाले ऑप्शन में मैंने एम टी फाइव के फाइल को पेस्ट कर दिया। अब <clears throat> मैं इसे थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर trade copier receiver M T four M T five हमारे पास आ गया है। अब हम एम टी फोर में डालेंगे। तो हमें सबसे पहले जाना है फाइल्स में, फिर ओपन डाटा फोल्डर करना है, फिर उसके बाद इसे हम कर लेंगे साइड में, फिर सेम टू सेम हम विंडो ओपन करेंगे इसका पेज। फिर उसके बाद अपने को वही फिर जहाँ पर हमारा फाइल है, ये है एम टी फोर का ट्रे, ट्रेड सेंडर, तो हम इसे कॉपी कर लेते हैं यहाँ से। फिर वापस हमें एम क्यू फोर में जाना है और फिर एक्सपर्ट वाले में, और यहाँ पर कर देना है पेस्ट। तो Trade Copier सेंडर यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया है। अब इसे मैं करता हूँ रिफ्रेश। यहाँ देख लीजिए, यहाँ पर हमारे पास Trade Copier सेंडर आ, मैंने पेस्ट कर लिया है और हमारे पीसी में आ गया है। तो अब क्या करना है, सिंपली इसे ऐसे लाना है। तो मैं इसे कर देता हूँ ओके। तो ऊपर में देख सकते हैं Trade Copier सेंडर, वो जब आप इसे डाउनलोड करेंगे, जब परचेस करेंगे, तो मैं इसका जो इनपुट सेटिंग है वो सारा बता दूंगा और कैसे चलाना है आपको वो भी बता दूंगा। तो अभी हम एम टी फाइव इसे कर देता हूँ ओके। तो गाइस दोनों पे मैंने लगा दिया है। यहाँ पर देख सकते हैं Trade Copier सेंडर लगा है और यहाँ पर Trade Copier रिसीवर लगा है। तो और eurusd का जो चार्ट है वो मैंने सेम टू सेम लिया है eurusd के चार्ट पर। आप टाइम फ्रेम कुछ भी रख सकते हैं, कोई मतलब नहीं है। सिर्फ अगर आ, <clears throat> अगर आपको eurusd पे ट्रेडिंग करना है तो आपको सेम eurusd में दोनों रोबोट लगाने पड़ेंगे, इस अकाउंट में भी और उस अकाउंट में भी। तो जैसे हमारा दोनों आ, पे लग गया है, तो जैसे मैं यहाँ पर करता हूँ सेल, तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैंने सेल किया है ऑटोमेटिक यहाँ पर आ, सेल हो गया। तो अभी मैं बाई करता हूँ, तो ये देखिए अभी स्प्रेड थोड़ा ज़्यादा है, इसी वजह से ऊपर लगा है, और स्प्रेड इसमें थोड़ा सा लो है। तो आपको एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि आ, इसका मैं आपको स्प्रेड दिखा देता हूँ अभी, प्रॉपर्टीज़ और शो आस्क लाइन। तो इसका आप स्प्रेड देख लीजिए। तो गाइस यहाँ पर आप स्प्रेड देख सकते हैं, इसमें कितना ज़्यादा स्प्रेड है और इसमें कितना स्प्रेड है। तो यहाँ पर स्प्रेड मैटर करेगा, जितना स्प्रेड आपका रहेगा। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि स्प्रेड दोनों में सेम होना चाहिए। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने बाई किया, यहाँ पर सेल किया, ऑटोमेटिक यहाँ पर ट्रेड दोनों लग गए। और आप चाहे तो ट्रेड को कंट्रोल भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आपको जो रिसीवर है, है उसमें अगर आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन ही रखना है तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन ही लॉट साइज़ रखेगा। तो इसमें आप लॉट साइज़ हो गया या तो स्लिपेज वगैरह, ये ऑटोमेटिक सब कुछ स्प्रेड कितना मैक्सिमम लॉट साइज़ या मिनिमम लॉट साइज़ आप अपने हिसाब से इसमें कर सकते हैं। तो अगर आ, जो रिसीव करने वाला है वो अपने हिसाब से मैक्सिमम लॉट साइज़ या मिनिमम लॉट साइज़ वो कस्टमाइज कर सकता है। इसमें आपको सभी चीज़ का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि एक Trade Copier में होना चाहिए। तो इस स्ट्रेटेजी को डाउनलोड करने के डिस्क्रिप्शन में हमारा लिंक है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरीके से प्रॉब्लम आती है इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल वगैरह करने में, तो आप नीचे कॉन्टैक्ट नंबर से कॉन्टैक्ट करके आप एनी डेस्क से सारा कुछ सेटअप ले सकते हैं और साथ ही में जो फाइल वगैरह इनपुट वो आपको समझा दिया जाएगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में फाइल पड़ी है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और हमारे वेबसाइट में मैंने आ, बिल्कुल लो प्राइस में जो क्रैक्ड ईएज होते हैं या जितने भी M T four M T five के इंडिकेटर हैं बिल्कुल रो लो प्राइस में मैंने डाल रखे हैं, तो उसको भी एक बार ज़रूर चेकआउट करिएगा। और वीडियो को अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।